असलावलेकूम व्यूवर्स विल्कम टू माई चैनल आज हम बनारे लेफ्ट ओवर राइस का तलेवा खाना आईए देखते हैं लेफ्ट ओवर राइस का तलेवा खाना बनाने के लिए कौन-कौन से इंग्रिडेंट्स लगेंगे और इसे कैसे बनाते हैं देखते हैं इसके लिए हमें चाहिए राइस देखिए हमने एक कप बचेवा खाना है ये लेफ्ट ओवर राइस और हमने लिया है एक आलू से हमने इस तरीखे से पीसस में कट कर लिया है दो टमाटे लिये इस तरीखे से पीसस में कट कर लिये और दो हरी मिट्चर से हमने स्लिट कर लिया वन टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून काली मिर्ची पॉडर, वन टेबल स्पून सोया सॉस, हाफ टी स्पून हल्दी पॉडर और चाप टेबल स्पून तेल देखिए हमने हंडी रख ली है चुले पर हंडी गरम हो गई है अब हम आट करेंगे तेल ये देखिए तेल गरम हो गया है अब हम इसमे आट करेंगे प्यास देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर लीजे अब हम हाई क्लेम पे लाइट गोल्डन प्रॉन हुए तक प्यास पका लेंगे यह देखिए प्यास light golden brown हो गई है, अब हम इसमें आट करेंगे आलू अब हम आलू को भी इसमें fry कर लेंगे देखिए अब हम इसमें आट करेंगे करिया पाक के पते लिटेड हरी मिट्स आट करेंगे नमक इस अथे से मिक्स कर लीजे अब हम इसमें आड़ करेंगे अद्रक्लेशन का पेस्ट, प्याज आलू को अच्छे से भून लेंगे अद्रक्लेशन में, अब हम इसमें आड़ करेंगे हल्दी पॉडर, इसे अच्छे से मिक्स कर लीजे, अब हम फ्लेम सिम कर लेंगे, अब हम इसमें आड़ करेंगे टमाटे इसे अच्छे से मिक्स कर लीजे देखिए अब हम फ्लेम हाई करेंगे देखिए अब हम फ्लेम हाई करेंगे लीड लगाकर एक मिनट टमाटे सॉफ्ट होने के लिए पका लेंगे यह देखिए हाई फ्लेम पे एक मिनट हो गए हैं टमाटे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं देखिए इस तरीके से भून लीजे टमाटों को यह देखिए टमाटे अच्छे से भुने गए अब हम फ्लेम सिम करेंगे अब हम आड़ करेंगे थोड़ी सी कोत मीर लाल मिट्च पॉडर आड़ करेंगे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें आड़ करेंगे नमक आपकी टेस्ट के हिसाब से आड़ कर लीजे एक मिनट इस तरीके से भून लेंगे मिर्ची पकने के लिए देखें मिर्ची भी अच्छे से पक गई है अब हम इसमें आड़ करेंगे लेफ्टोवर राईस देखिए मसाले में राइस के इस तरीके से मिक्स कर लीजिए अब हम प्लेम हाई करेंगे एक मिनट पकाएंगे इस तरीके से मिक्स करते हुए पकाएंगे अब हम इसमें आट करेंगे काली मिर्ची पॉड़र अब हम इसमें आट करेंगे और इस तरीके से मिक्स कर लेंगे यह देखे अच्छे से मिक्स कर लिए अब हम लीड लगाएंगे सियम फ्लेम पर 27-8 मिनट दम पर रख देंगे हो यह देखे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें आट करेंगे ठोड़ी सी कोट मेग अब हम फ्लेम आफ कर देंगे Leftover rice का तलेवा खाना ड्यशॉट करने के लिए Ready है Leftover rice का तलेवा खाना ड्यशॉट हो चुका है ये देखें बहुती मज़ेदार बना हैं आप एक बार जरूर ट्राइ करें इसे आप नाश्ट बना सकते लेफ्टोर राइस से अगर आपके पास रात का खाना बचेवा है तो आप नाश्टे में इस तरीके से खाना बना दे सकते देखे बहुत आसान तरीखा है आप लेघर ज़रूर ट्राइग करें अगर आपको अमारे रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें और कमेंट भी करें और इंस्ट्राग्राम पर फॉलो भी करें थैंक्स पर वाचिंग अल्ला आफीस